Hello friends, welcome to my channel tasty food with sangeeta. कुछ मीठा बनाते हैं, मीठा भी ऐसा जो बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम सामान का यूज़ करके बनके तैयार हो जाए। तो यहाँ पर हम बनाएंगे suji ke danedar laddu. Suji ke laddu बनाने के लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई गरम की है और उसमें एक चौथाई कप ghee डाला है। जब ghee गरम हो जाए तो इसमें डालें सूजी। मैं यहाँ पर इसमें दो कप सूजी ऐड कर रही हूँ। गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है और लो फ्लेम पर आपको इस सूजी को लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है। फ्रेंड, यहाँ पर हमें सूजी का कलर चेंज नहीं करना है, सूजी का केवल कच्चापन दूर करना है। तो इसलिए गैस का फ्लेम आपको लो रखना है और लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए हमें रोस्ट करना है। ये suji ke danedar laddu बहुत ही आसानी से कम समय में बनके तैयार हो जाते हैं। इनके लिए हमें कोई चाशनी भी नहीं बनानी पड़ती। बस जब भी आपका मन करे कुछ मीठा खाने का, आप सूजी को इस तरह रोस्ट कीजिए और इन्हें बनाकर तैयार कीजिए। आप देख सकते हैं कि मैं लगातार चलाते हुए सूजी को भून रही हूँ। इस तरह आपको सूजी को भूनने में छः सात मिनट लगेंगे। गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है यहाँ पर और लगातार चलाना बहुत ज़रूरी है, वरना सूजी नीचे से तले में चिपक जाएगी और सूजी का कलर भी चेंज हो जाएगा और लड्डू अच्छे नहीं लगेंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने इसको भून लिया है और सूजी का कलर चेंज नहीं हुआ है। जब सूजी छः सात मिनट तक भुन जाए तो आप इसमें ऐड कीजिए sugar powder. मैंने यहाँ इसमें एक कप sugar powder ऐड किया है। आप अगर sugar powder नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह पर चीनी भी इसमें डाल सकते हैं। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। इसमें मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने दो कप सूजी ली थी और एक कप इसमें sugar powder ऐड किया। अब इसमें मैंने आधा कप से थोड़ी सी कम मलाई ऐड किया है, यानी कि तीन चम्मच मलाई इसमें मैंने ऐड की है। फ्रेंड्स, अब इस मलाई को और शुगर को इसमें अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। ये मलाई डालने से लड्डू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। लड्डू ऐसे बनते हैं जैसे कि आपने इसमें मावा डाला हो। अगर आप मलाई नहीं डालना चाहते, आपके पास मलाई नहीं है, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और बिना मलाई के भी ये लड्डू तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने मलाई और इस शुगर को बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लिया है। अब ये हमारा बहुत ही अच्छा मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। इस पूरे प्रोसेस में आपको गैस का फ्लेम लो ही रखना है, कहीं पर भी आपको मीडियम या हाई फ्लेम नहीं रखना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी किशमिश, काजू और बादाम। काजू और बादाम को मैंने कट करके डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें पिस्ता ऐड किया है। अब ये सब Dry fruits इसमें अच्छे तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। फ्रेंड्स, Dry fruits आप अपनी चॉइस के अनुसार कोई और भी इसमें ऐड कर सकते हैं या इनमें से किसी को स्किप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अब ये Dry fruits मैंने इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए हैं और अब ये मिक्सचर बन गया है तो मैं इसे थोड़ी देर ठंडा होने देती हूँ। गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसे थोड़ी देर ठंडा होने दीजिए।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये टेस्टी दानेदार suji ke laddu की रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर करना ना भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अब यहाँ पर ये जो मिक्सचर है थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच इलायची पाउडर। अब मैंने यहाँ इसमें ऐड किया है दो चम्मच घी। अब इस घी को इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो है ना कितना आसान ये suji ke danedar laddu घर पे बनाना। अब आप अपने बच्चों के लिए बहुत ही आसानी से इन्हें बना सकते हैं। ये बच्चे बड़े सभी को बेहद पसंद आते हैं। अब हमें इनके लड्डू बांधने हैं, तो इसके लिए या तो आप इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर लीजिए या फिर आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल दीजिए, जिससे ये लड्डू आसानी से बन जाएंगे। तो मैं यहाँ इसमें थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ और अब इस दूध को हमें मिक्स कर देना है। बहुत ही थोड़ा सा दूध ऐड किया है, ज़्यादा दूध हमें इसमें नहीं डालना है। अब अच्छे से इसमें मिक्स कर लीजिए। अब मैं यहाँ इसे हाथों से अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ। अब ये लड्डू बनने वाली कंसिस्टेंसी में आ गया है, तो हम इसके लड्डू बना लेते हैं। अब इस तरह हाथ में ये मिक्स लेना है आपको और उंगली और अंगूठे की सहायता से इस तरह दबाते हुए लड्डू को तैयार करना है। यहाँ पर आप लड्डू का साइज़ अपने अनुसार थोड़ा सा छोटा या बड़ा जैसा भी करना चाहते हैं वैसा कर सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ का लड्डू बना के तैयार किया है, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छा लड्डू बना है हमारा। और इसी तरह अब मैं आपको दूसरा लड्डू भी बना के दिखा देती हूँ। ये देखिए अच्छे से उंगली और अंगूठे से प्रेशर लगाते हुए इनको दबाइए और लड्डू बनाकर तैयार कीजिए। अब यहाँ पर ये हमारा दूसरा लड्डू भी बनके तैयार हो गया है। ये देखिए मैं आपको इसे दिखा देती हूँ। लड्डू बहुत ही अच्छा बना है और अब इन्हें प्लेट में रखते जाइए और इसी तरह अब सारे लड्डू हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं। अब सारे लड्डू मैं बनाकर इसी तरह प्लेट में रखूँगी। फ्रेंड्स, ये लड्डू दिखने में ही बहुत अच्छे लग रहे हैं और टेस्ट में तो ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब हैं। एकदम डिलीशियस लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बेहद पसंद आएगी। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।